नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वृषभ राशि वाले जातकों का नवंबर 2023 का महीना कैसा रहेगा। ये महीना आपके जीवन में क्या परिवर्तन और क्या बदलाव देखने को लाएगा। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। जब आपका स्वास्थ्य सही रहेगा तभी तो आप आगे का काम कर पाएंगे, आपका सारी चीज़ों में अच्छा मन लगे लगा रहेगा। अगर स्वास्थ्य सही नहीं रहेगा तो आपका कोई भी काम सही नहीं होगा। तो हम बात करेंगे शुक्र आपके सिक्स हाउस के स्वामी के रूप में फिफ्थ हाउस में विराजमान है। मंगल 3 अक्टूबर 2023 में सिक्स हाउस में स्थित हो जाएंगे। बाद में मंगल सेवन्थ हाउस में गोचर करेंगे। तो यहाँ पर जातकों को पार्टनरशिप और रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। जो व्यक्ति खुद का व्यापार कर रहे हैं तो उनके लिए भी थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिलेगी। केतु आपके सिक्स हाउस में विराजमान है। जब शनि वक्री अवस्था में आएंगे तो टेंथ हाउस में विराजमान रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति आपके बारहवें घर में विराजमान रहेंगे और राहु आपके इलेवेंथ हाउस में। तो यहाँ पर वृषभ राशि वाले जातकों का जो भाग्य है धन के मामले में, तो यहाँ पर ठीक ठाक परिणाम देखने को मिलेंगे। साथ ही आपके खर्चे तो रहेंगे लेकिन आपके कमाई में बढ़ोतरी भी देखने को मिलेगी। आइए हम बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में कि नवंबर 2023 में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो वृषभ राशि वाले जातकों को छोटी मोटी स्वास्थ्य से लेकर समस्या हो सकती है, थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, कोई बड़ी बीमारी नहीं होगी। सिक्स हाउस के स्वामी आपके फिफ्थ हाउस में विराजमान है शुक्रदेव, तो थोड़ा सा यहाँ पर सुख सुविधाओं में कमी देखने को मिल सकती है। इसके विपरीत सेहत पर भी थोड़े से खर्चे बढ़ जाएंगे। और बृहस्पति आपके ट्वेल्थ हाउस में विराजमान है, शनिदेव आपके टेंथ हाउस में विराजमान रहेंगे। तो यहाँ पर आपको ऊर्जावान तो बनाएंगे क्योंकि शनिदेव आपके टेंथ हाउस में विराजमान हैं और बृहस्पति भी आपके बारहवें घर में बैठे हैं। तो यहाँ यहाँ आपको थोड़ा सा अच्छा फील महसूस करेंगे, आप ऊर्जावान अपने आप को महसूस करेंगे। शनि की दृष्टि आपके फोर्थ हाउस में पड़ रही है, तो यहाँ पर आपके सुविधाओं में थोड़ी सी जो सुख सुविधा है कमी कमी देखने को मिलेगी, आपके लग्जरी चीज़ों में कमी देखने को मिलेगी।
जब शनि वक्री अवस्था में होंगे तब वृषभ राशि वाले जातकों को थोड़ी सी सेहत से जुड़ी समस्या देखने को मिल सकती है। थोड़ा सा आपको स्वास्थ्य, आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। आइए अब बात करते हैं कि आपका प्रेम, प्यार और वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा वृषभ राशि वाले जातकों का नवंबर 2023 में। जो लोग प्रेम के मामले में हैं उन लोगों का ये महीना ज़्यादा खास नहीं रहेगा। आप दोनों के बीच थोड़ी सी गलतफहमी होने की वजह से लड़ाई झगड़े, वाद विवाद देखने को मिल सकता है। साथ ही ये महीना नए रिलेशनशिप में प्रवेश करने के लिए सही नहीं रहेगा, क्योंकि इस महीने आपको सफलता मिलने में बेहद समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बारहवें भाव में बृहस्पति और राहु की युति भी बन रही है, तो यहाँ पर वृषभ राशि वाले जातकों के रिश्ते में खुशियाँ नहीं रहेगी, खुशियों में कमी देखने को मिल जाएगी। जो जातक विवाह के बंधन में बंधना चाहते हैं उनके लिए ये महीना सही नहीं रहेगा, तो इसलिए वृषभ राशि वाले जातक थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए। वृषभ राशि के जो शादीशुदा वाले लोग हैं तो उनके वैवाहिक जीवन में ये महीना थोड़ा सा उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियों में कमी देखने को मिल सकती है। वैवाहिक जीवन को सही बनाने के लिए इन जातकों को थोड़ा सा तालमेल बैठाने की आवश्यकता है। थोड़ा सा आप अपने पार्टनर के साथ सही बर्ताव आए और उनको समय दें, उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताएं। आइए अब बात करते हैं कि आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा। तो इस महीने के दौरान आपके सेकंड हाउस के स्वामी के रूप में बुध ग्रह आपके सेवन्थ हाउस में और एट हाउस में बैठे होंगे, जिसकी वजह से पारिवारिक जीवन में थोड़ी सी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आप अपने बुद्धि से अपने परिवार में जो भी प्रॉब्लम उत्पन्न हो रही हैं उसको संभालने में सक्षम रहेंगे। मतलब कि जो भी लड़ाई झगड़ा रहेंगे उसको आप थोड़ा सा बचाने की कोशिश करेंगे और उसमें आप सफलता भी पाएंगे, जिससे कि घर में ज़्यादा लड़ाई नहीं होगी। घर परिवार में थोड़ी बहुत मतभेद बने रहेंगे। अब बात करते हैं कि वृषभ राशि वाले जातकों का आर्थिक स्थिति कैसे रहेगी नवंबर 2023 में। तो वृषभ राशि वाले जातकों के नवंबर के बीच में, नवंबर के बीच महीने में बृहस्पति आपके बारहवें घर में रहेंगे और राहु आपके इलेवेंथ हाउस में स्थित रहेंगे, जिसकी वजह से धन लाभ के साथ साथ आपके खर्चों में भी वृद्धि होगी। इस महीने राशि के स्वामी शुक्र आपके पंचम भाव में और सिक्स हाउस में विराजमान रहेंगे और इसके परिणाम स्वरूप आपको ज़्यादा से ज़्यादा धन कमाने के लिए प्रेरित कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ आपके खर्चे भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
और जो जातक व्यापार से जुड़े हैं, मतलब खुद का व्यापार कर रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा मुनाफा कम देखने को मिलेगा। साथ ही जो कंपटीशन है चल रहा है व्यापारियों में, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। आइए बात करते हैं कि वृषभ राशि वाले जातकों का कार्य क्षेत्र कैसा रहेगा नवंबर 2023 के अनुसार। शनि आपके दसम भाव में मौजूद रहेंगे, करियर के भाव में। शनि एक चुनौतीपूर्ण ग्रह है, इसलिए इस राशि के जातकों को थोड़ा सा सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा जब ये लोग कड़ी मेहनत करेंगे, जब अपने करियर में बहुत ही ज़्यादा फोकस हो जाएंगे, तो यहाँ पर आपको शनि अच्छे रिजल्ट देंगे। शनि की वक्री अवस्था का असर इन जातकों के करियर पर भी पड़ सकता है, जो मुख्य रूप से नौकरी में बदलाव देखने को मिल सकता है, या फिर नौकरी में ट्रांसफ़र या फिर नौकरी में लाभ होने के चांसेस हैं। दो चार दिन थोड़ा सा आपका मुश्किल भरा दिन रहेगा, बाकी फिर आपका सही समय शुरू हो जाएगा। बृहस्पति आपके बारहवें घर में विराजमान है, राहु आपके इलेवेंथ हाउस में बैठे हैं, तो यहाँ पर नौकरी में मिलने वाले प्रमोशन थोड़ा सा देरी हो सकता है। साथ ही करियर के क्षेत्र में जातक को मिले जुले मतलब ठीक ठाक परिणाम देखने को मिलेंगे। शनि आपके टेंथ हाउस में विराजमान है, तो यहाँ पर नौकरी से जो भी कार्य कर रहे हैं या फिर अपने कार्यस्थल में कोई भी कार्य कर रहे हैं, तो यहाँ पर शनिदेव आपको थोड़ा सा कोई भी चीज़ देंगे, देरी से देंगे। और जिन जातकों का अपना खुद का व्यापार है उन लोगों के लिए यहाँ पर मुनाफा थोड़ा सा कम ही रहेगा। और क्योंकि बृहस्पति आपके ट्वेल्थ हाउस में है, तो यहाँ पर थोड़ा सी दिक्कत देखने को मिलेगी। बारहवें भाव के मालिक मंगल आपके सेवन्थ हाउस में विराजमान हैं, तो यहाँ पर पार्टनरशिप में समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। तो दोस्तों, वृषभ राशि वाले जातक थोड़ा सा अपने करियर के क्षेत्र में मेहनत करें और थोड़ा सा संभल कर चलें। यहाँ पर आपको प्रॉफिट तो होगा, लेकिन आपको कोई भी चीज़ मिलेगी तो देरी से मिलेगी। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।